ज़िंदगी में जब कष्ट खत्म होने का नाम नहीं ले रहे, परेशानी बढ़े जा रही है तो कौन से ऐसे ज़बरदस्त उपाय से हो जाएगा बेड़ा पार? बदल जाएगी दशा की दिशा। जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बहुत और सुंदर माइंड ब्लोइंग में ब्लास्टिंग था बन जाए ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? दो दिन बाद मिल रहे। तबीयत बड़ी ख़राब थी जैसे आपको पता है बॉम्बे से बाहर थी तो दो दिन तो बहुत ही हालत ख़राब थी, इसलिए बिल्कुल वीडियो नहीं बनाई। और जो जो जिनकी कंसल्टेशन 25, 26, 27 को थी, मेरे साथ पेशेंस रखने के लिए थैंक यू सो मच, इतना मेरे पे ट्रस्ट रखने के लिए थैंक यू सो मच. कल बिल्कुल हालत ठीक नहीं थी, इसीलिए कंसल्टेशन कर नहीं पाई। आज सबकी बैक टू बैक ले लूँगी, बिल्कुल मत घबराओ। आज जो चीज़ आपको मैं बताने जा रही हूँ, इंसान की जो स्ट्रगल है कई बार इतनी उसके प्लेनेटरी पोजीशंस ऐसे होते हैं कि वो इतने बढ़ते चले जाते हैं कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेते। एक तो विवाह से पहले दिक्कत, स्ट्रगल, विवाह होने में स्ट्रगल, विवाह के बाद में जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभाने की चीज़ है उसमें स्ट्रगल, पैसा कमाने का स्ट्रगल, दुनिया भर की। अब एक चीज मैं बता देती हूँ, अब शादी विवाह से रिलेटेड भी जो स्ट्रगल होती है, लोगों हस्बैंड वाइफ में तकरार की बात भी करूँ, झगड़े कलेश की स्थिति की बात करूँ, या विवाह के विवाह के बाद में स्ट्रगल के बारे में बात करूँ, या कई बार कहते हैं ना जो मेन सोर्स ऑफ इनकम कमाने वाला उसकी तबीयत इतनी खराब हो जाती है कि वो कुछ काम नहीं कर पाता, जिसकी वजह से पूरी फैमिली सफर करती है। ये भी तो बात होती है, अगर जो मेन हेड है, जो पैसा कमाता है, अगर वो ही बीमार पड़ जाए तो कैसे चलेगा, बात बनेगी नहीं। अब इसमें मंगल जो सातवें घर का मालिक है, है कि नहीं, अगर सातवें घर का मालिक किसी भी जैसे राहु केतु शनि के साथ अगर प्रभावित हो गया या खराब दुश्मन ग्रहों घरों में बैठ गया तो भी स्ट्रगल्स आएगी। और मान लो अगर नाड़ी ज्योतिष के हिसाब से देखा जाए, वैसे एक चीज मैं बता दूं, जो नाड़ी ज्योतिष की बात करती हूँ वो वो नहीं कि जो आपके हाथ के फिंगरप्रिंट्स है, I am not talking about that, I am talking about KP system. सीधी सी बात है ना। तो अगर उसमें छः आठ बारह का अगर कॉम्बिनेशन होगा तो दिक्कत आएगी, सीधी बात है। वो हो सकता है झगड़े कलेश हो, कोर्ट कचहरी तक हो, बीमारियां हो, ये सारी चीज़ों होंगी, सीधी बात है। बृहस्पति, बृहस्पति अगर मान लो कहते हैं शनि के घरों में बैठ गया है कि नहीं, बृहस्पति अगर राहु केतु शनि के साथ प्रभावित हो गया तो भी दिक्कत आएगी, सीधी बात है। चंद्र ग्रहण जिसकी पत्री में लग गया, मान लो अगर चंद्रमा हो गया, क्या कहते हैं, राहु के साथ, चंद्रमा शनि के साथ, चंद्रमा क्या कहते केतु के साथ, तो भी दिक्कत आएगी। एक आपको मैंने शॉर्ट में सिनेरियो बताया पाशा लोगों, मैं सिर्फ आकर सिर्फ दो, दो चीज बता के चली जाऊं क्या मतलब बनेगा? जो कंसल्टेशन नहीं ले सकते, कितना मैं पूरा पैकेज अभी आपको बता देना है, पता है, तीन उपाय बताती हूँ, इतने अच्छे चीजें बता देती हूँ जिसकी कोई हद बात नहीं। अच्छा, स्ट्रगल में धोखाधड़ी भी आता है, पार्टनर, पार्टनर बाहर, आप समझ जाओ, पार्टनर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, तो उस इंसान के लिए जो उसका पार्टनर है उसको कैसा फील होएगा कि यार ये क्या है, है ना। और इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन होता है वो बृहस्पति भी होता है। बृहस्पति को जितना मजबूत कर लेंगे ना, कहते हैं ना जो चीज़ हो गई, लेकिन अब तो हम कंट्रोल, जब हम चीज़ों को समझेंगे, जब ग्रह के इफेक्ट को समझेंगे तो अपने कंट्रोल में ले सकते कि नहीं ले सकते? आप मेरे को बताओ, घबराने वाली बात नहीं। ये जो बोलते हैं पाखंड की दुकानें, तुम्हारा पति मुंह नहीं देखेगा, ये नहीं होया, वो पूजा कराओ, हमारे स्पेशल पंडित करेंगे, ओपल पहनो, पन्ना पहनो, ये पहनो, वो पहनो, चलो गॉड ब्लेस यू. अब मैं बताती हूँ आपने क्या करना है। तीन उपाय बताती पाशा लोगों आज के, है ना। ये चीज करो, कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं। पहला उपाय, 84 तांबे के जो सिक्के होते हैं, तांबे के सिक्के गोल गोल जाकर ले लो। आपने कितना महीने में एक बार करना है, पक्का उपाय बता रही। मंगल अगर शनि के साथ आ जाए कितना वो स्ट्रगल्स देता है। मंगल शनि के साथ आ जाए लाइफ में भी स्ट्रगल देगा, विवाह के बाद भी स्ट्रगल देगा, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज भी देगा ना, या मान लो अगर एस्पेक्टेड भी है, सही बात कह रही गलत कह रही, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 84 तांबे के जो छोटे छोटे सिक्के होते हैं उसको कच्चे कोयले में, कच्चे कोयले जैसे मान लो मंगलवार की रात को आपने जल जला दो अच्छे से, उसके अंदर छोड़ दो और जलता रहे, जब तक जलता है जलते रहने दो, जलते रहने दो, जलते रहने दो कच्चे कोयले में। और अगले दिन क्या करना है, सुबह जाना है, या तो इसको उठाकर सारा समेट कर, या तो अपना क्या कहते हैं जल प्रवाह कर देना, या तो फिर इसको जंगल में छोड़ाना। कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं। पहली चीज ये हो गई। चंद्रमा अगर मान लो शनि के साथ है, चंद्र ग्रहण लगा हुआ है पत्री में, बुध भी खराब है, काम भी अटकते हैं, बार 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 काम अटकते कि नहीं अटकते, आपको भी पता है। अभी ऐसे लगता है कि अभी चीज हो जाएगी, अभी चीज हो जाएगी, कहाँ हो पाती है, नहीं हो पाती है ना। क्या करोगे, खोए होते हैं ना, खोए के पेड़े, खोया खोया के पेड़े, बड़े ध्यान से सुनना, तीन महीने में एक बार करना है ग्यारह दिन के लिए, तीन महीने में एक बार करना है ग्यारह ग्यारह दिन पे। क्या करोगे आपने, क्या करना है, जो ग्यारह पेड़े होते हैं, मतलब ग्यारह बच्चों को ग्यारह पेड़े ग्यारह दिन तक देने हैं, तो कितने हो गए, कितने हो गए देख लो कितने हो गए। <laughs> एक दिन में ग्यारह इंटू ग्यारह कितने हो गए, इतने बच्चों को मान लो एक सौ बाईस हो गए कि एक सौ इक्कीस हो गए, दे, देख लेना मैथ्स में बड़ा कमजोर हूं मैं, है कि नहीं। तो जो भी ग्यारह दिन तक ग्यारह बच्चों को ग्यारह पेड़े, ग्यारह पेड़े ईच देने हैं। मान लो बच्चे नहीं हैं तो जल प्रवाह कर देना, इतने उनके नाम से जल प्रवाह कर देना, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। आप देखोगे जो आपके काम अटक जाते हैं, क्या होता है ना, जब ऐसे कुछ कंजंक्शंस होते हैं, इंसान की थिंकिंग बहुत बड़ी होती है, ये भी कर लूँ वो, मैं कहते हैं ना दिमागी बुलंदियां छू रहा होगा, लेकिन जहाँ करने की बात आती है और जहाँ पर होने की बात आती है कि चल भाई अब कुछ चीज़ फ्रूशन में हो जाए, नहीं हो पाएगी। वो इंसान सिर्फ़ सोचता ही रह जाए, ख्याली पुलाव में ही रह जाएगा और ख्याली पुलाव के चक्कर में उसकी लाइफ बस आगे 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 आगे, कुछ होना नहीं है, कुछ हो नहीं पाएगा। तो ये तीन महीने में आपने एक बार करना है। धोखेधड़ी की भी बात करती, कितनी औरतें परेशान रहती है, कितना परेशान होके रह जाती है कि पार्टनर देखो ऐसी चीज़ें, ये क्यों? अब हम इस इस सिनेरियो में क्या करेंगे? चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, बात खत्म हो गई, ऐसा भी कुछ नहीं है, है ना। हाँ, मैं ये बोलूँ सिर्फ़ एक पे ही, ऐसे थोड़ा होता है, सीधी सी बात है। कोई दोनों में से किसी को भी ये प्रॉब्लम है, हम बृहस्पति को उठा लेंगे। बृहस्पति को कैसे उठाएँगे? एक तो पीपल पे आपने डेली जल चढ़ाना है और जो पीला कच्चा सूत होता है उसको बांध दिया करो। पीला कच्चा सूत बांधने से क्या होता है, वो ऑक्सीजन वो बंद के रह जाती है, वैसे साइंटिफिकली बता रही हूँ। और वो ही जब पीला सूत बांध के आप जब घर पे आते हो तो घर का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा हो जाता है। एक तो एक बात बताऊं, कई लोग उपाय करते हैं उसके बाद ऐसा तांडव कर घर पे कर रहे होते हैं, क्या बोलूं अब, कौन कौन से शब्द बोल रहे होते हैं, उसका कोई उपाय नहीं है। आप अगर कहते हैं ना आप उपाय कर रहे हो तो थोड़ा बिहेवियरल पैटर्न आपको चेंजेस डालने पड़ेंगे, सीधी सी बात है। पीपल को जल, बड़ का पेड़ जो होता है, बड़ के पेड़ में गीली मिट्टी मतलब दूध चढ़ा के गीली मिट्टी का तिलक करना शुरू कर दो। आप देखोगे कि जो तीन उपाय बताए ना, ये आपका काम को भी अच्छा करेगा, ये वैसे भी चीज़ों को इतना बेहतर बनाता चला जाएगा। पूरा पैकेज आपको बता दिया है, एक महीने में एक बार करना है, एक तीन महीने में ग्यारह दिन तक करना है, और ये जो पीपल के पेड़ पे आपने जल चढ़ाने, ये एवरीडे करना है। पूरा पैकेज बता दिया है। इतना फर्क पड़ जाएगा ना जिसकी को आप मेरे को खुद बोलोगे, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, सीधी सी बात है। ठीक है पाशा लोगों, बाकी मैग्नीफाइड हीलिंग की जो क्लास है वो उसकी डेट अब आप लिस्ट में नाम लिखवा दो, मैं आपको डेट अब कल या परसों में कंफर्म कर दूंगी, जैसे भी एक बार कंफर्म होने दो डेट को, है ना। और वास्तु की क्लासेस, टैरो रीडिंग की क्लासेस, रजिस्ट्रेशन ऑन है, व्हाट्सअप कर देना जिनको कंसल्टेशन चाहिए, मैं कॉल नहीं उठा पाती। चैनल को सब्सक्राइब करो। अच्छा, आरिका शाइनाज अंतर्मन मिरेकल को सब्सक्राइब करो पाशा लोगों। कितनी आरिका मैम कितनी जबरदस्त चीजें बता रही है आपको, आज बड़ी जबरदस्त चीज बताने वाली है चेहरे के लिए और किस्मत के लिए, देखना जरूर है ना, पिन कर दूंगी मैं, don't worry. Okay then channel को सब्सक्राइब करो, मेरे दिल अपने दिल से जोड़ दो, है कि नहीं। मुझे को लाइक करो, आप मुझे लाइक करोगे यूनिवर्स आपको लाइक करेगा, हर बंदा आपको लाइक करेगा। और शेयर करो, शेयर इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।